वेलकम, क्लास एट्ट स्टुडेंट, नाउ टूडें विल स्टार्ट वोकेबलरी पार्ट एंड चप्टर नंबर 5, नंबर धैट फॉर्म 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 वर्ड विच हैल्प उस इंडिसाइडिंग वैदर गीवन नंवन और मोरे नंबर नंबर की जो डेफिनेशन है वो यह है कि जो फॉर्म में नाउन वर्ड्स की वो हमें यह डिसाइड करने में हैल्प करती है कि जो गीवन नाउन है वो वन है या उससे जादा है So a word or symbol that represents an amount तो ऐसा word or symbol जो क्या represent करता है Amount, मातरा या a quantity and a quantity of people or thing या quantity बताता है या किसकी quantity बताता है People or thing की, चीजों की और इंसानों की इस अपोस्टों भी number उसको हम क्या बोलते हैं Number Numbers are of two types in English अगर English की बात करें तो numbers जो होते हैं वो कितने types के होते हैं बटा, two types के First one is singular number and second is plural number हम बात करते हैं singular number की This form of noun indicates that the given thing or person is one ये जो noun की form में ये बताती है कि जो given है वो क्या है या तो thing और person only one है One चीज की बारे में बताएगा तो singular जैसे example boy, horse, chair, hand, etc ये क्या बता रहा है, one person के बारे में बता रहा है और one thing के बारे में बता रहा है Next हम बात करते हैं plural number This form of noun indicates that the given things or persons are more than one प्लोजर में क्या होता है जो form of noun नहीं वो ये बताती है कि जो given things or person रहा है एक से जादा है जैसे boys, horses, chairs, hand, etc अब example देखेंगे तो समझ में आजाएगा A student is reading his book इसमें एक student की बारे में बता रहा है कि वो क्या कर रहा है बुक पढ़ रहा है The students are reading their book और इसमें क्या है ये बता रहा है कि students बतलब जादा एक से जादा student जो है वो बुक पढ़ रहा है Rules of forming plural noun from singular noun क्या rules हैं plural noun से singular noun करने में Rule number one Normally S is added at the end of singular noun Normally क्या करते हैं पहरे लूर में हम S लगाते हैं singular noun में टाकी वो क्या हो जाए plural noun हो जाए Example boy तो हमने S लगा दिया तो boys हो गया Girl तो S लगा दिया तो girls हो गया Rule two Generally S is added to singular noun दूसरे रूल में हम ये करते हैं singular noun में क्या add करते हैं S जिसमें वो किस से end हो रहा है S, double S, CH, S, S, Z, X to make them plural Plural में बनाने के लिए हम क्या करेंगे अगर last में ये सारे words हैं तो हम ES लगा देंगे जिसे box तो X आ रहे last में तो ES और H तो ES Rule three S is added after noun which end with Y and a vowel before is हम क्या करेंगे कोई भी noun जो किस से खताम हो रही है Y से या फिर उसके पहले Y से पहले उसके वोवल है वोवल क्या होते हैं वोई A, E, I, O, U वोवल है या Y है तो हम क्या लगाएंगे S जैसे Y था तो हमने S लगा दिया और Y से पहले E या वोवल है तो भी हमने S लगा दिया Rule number four When there is Y at the end of a singular noun and any consonant before Y अगर noun के last में Y है और उससे पहले कोई consonant है Y को किस से replace करेंगे I से और इसमें हम क्या लगा देंगे ES लगा देंगे प्रूलर बनाने के लिए यह बटा हम पहले से पढ़ते हाँ चुके हैं यह हमने पहले भी पढ़ रखा था पहले भी chapters में यह बताये थे rules तो baby तो babies city तो cities Rule number five The following nouns ending in F और FV form ऐसे कोई noun जो किस से खतम हो रहे F या FV form से उनको अगर हम प्रूदर में change करेंगे तो हम क्या करेंगे F और FV की जगे V और ES लगा देंगे जैसे काफ तो F अटा की VES लॉफ का लॉफ लाइफ का लाइफ हाफ का हाफ तो हमने क्या किया प्रूदर में करने के लिए change कर दिया There are some exceptions when F और FV are not replaced only S is added after them और कुछ exceptions हैं जिसमें हम F और F E को replace नहीं करते हैं खाली क्या कर देते हैं S को add कर देते हैं जैसे chief तो हमने F को हटा या नहीं उसके आगे S लगा दिया रूफ में भी हमने हटा नहीं S लगा दिया यह कुछ exceptions है Rule No.6 The singular noun having O in there and take ES to form plural कोई भी singular noun जिसके last में O लग रहा उसको plural बनाने के लिए हम क्या लगाएंगे ES Hero का तो हमने ES लगा दिया Tomato के आगे भी हमने क्या लगा दिया ES लगा दिया फिर Note but only S will be added after such words which are either abbreviation और exogenous origin word containing O in there and इसमें क्या होगा खाली जो abbreviations words होंगे या फिर जिनके आगे O है उन्हें के आगे ES लगाएंगे जैसे kilo तो kilos photo तो photo तो यह abbreviations words है rule 7 some singular nouns are made plural by simply changing the vowel present in them कुछ कुछ singular noun को अगर हमें plural में change करना है तो हम क्या करेंगे उनका जो vowel से उसको ही change कर देंगे जैसे man तो हमने men कर दिया twoth का हमने tweth कर दिया इसमें हमने क्या कर दिया vowels को ही change कर दिया rule 8 some words are made plural by adding en और ren in singular कुछ words में हम क्या करेंगे singular में प्रूदर करने के लिए en और ren लगा देंगे जैसे stepson तो stepson sorry ox तो oxon child का children जोसमें हमने क्या लगा दे en और ren लगा दिया rule number line compound noun are made plural generally by making last word plural compound noun में हम क्या करेंगे plural बनाने के लिए last word को plural कर देंगे जैसे stepson तो हम stepson कर देंगे but in compound noun if man और woman word is join in some other word लेकिन अगर man और woman जो word है वो किसी दूसरे word के साथ जोड रहे है तो both the words are made plural तो दोनों को क्या कर देंगे plural कर देंगे जैसे man worker to man workers if the compound noun is in the form of noun word prepotition plus noun तो the first noun word is made plural अगर कोई भी compound word इन तीनों से मिलके बन रहा है तो हम उसको प्रूलर करने के लिए क्या करेंगे नाउन को प्रूलर में चेंज कर देंगे जैसे father in law तो noun prepotition of noun तो father को हम ने क्या कर दिया fathers कर दिया rule 10 some nouns remain same in singular as well as plural कुछ noun जो है वो दोनों में सेम रहेगी deer deer fish fish rule 11 the singular प्रूलर यहे प्रून्स को हम कैसे करेंगे singular से प्रूलर फॉर्म में करेंगे अब आता है प्रूलर फॉर्म आफ सम वर्ड्स यह बता रखिये singular में hoof to hoof city का city is wall का वोस तो यह कुछ दे रखा है जिसमें आपको बता रखा है प्रूदर फॉर्म आप साम इंपोर्टेंट वर्ड्स नाओ कम टू सब वर्क आपको कुछ वर्क करना है बटा कॉपी आज़ा यह पेज नंबर अपना वही 113 जिस पर आपको इस अप्टर से रिगाटिंग कुछ करना है सबसे परले आप ट्रा के नाम डालेगे ज़ Teachers के इस यह तक आपको पूरा लिखना है कि है यह करना है इस की कारना है यह करनाया इंस कि यह रूर्स मत लिखनान है बहुऔर कशी कि एक्साइज वन का कोशन वन में आपका और डूझा टूब्ल कडिने हैं और की तो इसी सब्सक्राब करने उर सी एक्साइज goodPI यूम करनीятно और इन दोनों को बूक प्लस कोपी दोनों में कडना है पीछे भी है तुबट आप अपना कम्प्लीर कर दीजिएगा काम है आपका हुआ वोकैप जड़ी का चप्टर नमबर फाइफ नमबर खतम अगर कोई भी प्रॉब्लम हो you can ask, okay thank you